दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि एक peon के क्या-क्या काम होते हैं। अगर आप एक peon बनना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, ज़्यादा पढ़ाई की ज़रूरत नहीं होती है। जो peon होते हैं उनको 10वीं पास 12वीं पास हैं, काफ़ी अच्छी सी जॉब मिल जाती है। वैसे मैं कहूँगा 8वीं पास भी है तो यहाँ पर काम हो जाता है, लेकिन कुछ योग्यताएं हैं जैसे कि पढ़ना लिखना आना चाहिए, बात करने में सक्षम होना चाहिए, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप peon बनना चाहते हैं तो कौन-कौन से काम आपको आने वाले हैं आपके office के अंदर या कार्यालय के अंदर, और हम जानेंगे कि कौन-कौन से ज़रूरी योग्यताएँ हैं, तो उस बलबूते पर आप एक चपरासी या peon की नौकरी कर सकते हैं। देखिए, peon जो होता है एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी आदमी होता है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी एक पोस्ट होती है किसी भी office के अंदर, क्योंकि सारे जितने भी काम होते हैं उन सभी काम में थोड़ा-थोड़ा योगदान जो होता है एक peon का होता है। जैसे कि पहला काम देखेंगे तो office को खोलना और बंद करना एक peon की ड्यूटी होती है। सुबह सबसे पहले आकर के आपको office खोलना है, शाम में सब लोगों के निकल जाने के बाद आपको office बंद करना होता है। तो खोलना और बंद करना जब आपके हाथ में है तो ये भी समझ सकते हैं आप कि office में रखी हुई चीज़ें जो है उनकी देखरेख करना, उन पर नज़र रखना आपकी जवाबदारी होती है। अब office के अंदर बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हो सकती है, सभी के अलग-अलग डेस्क है, सभी के कंप्यूटर सिस्टम हो सकते हैं, फाइल्स हो सकती हैं, प्रिंटर हो सकते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, कुर्सियाँ हो सकती हैं, डेस्क हो जा-, हो सकती हैं। अगर कोई चीज़ ख़राब होती है या गुम हो जाती है, मान के चलिए कंप्यूटर था जिसमें कि एक माउस नहीं मिल रहा है, तो peon को ही बोला जाएगा कि भाई, मतलब ऐसा नहीं कि आप लाके दो, peon को ही बोला जाएगा अगर एडिशनल कोई माउस है, कोई माउस ख़राब हो गया, कोई मॉनिटर ख़राब हो गया, तो यहाँ पर peon की जवाबदारी होती है कि भाई उस चीज़ को रिप्लेस करना है। अधिकारी अपने तरफ से जितना काम कर सकते हैं करेंगे, लेकिन जो एडिशनल वर्क है, एक नया मॉनिटर मंगाया गया तो उसे लगा देने का जिम्मेदारी भी जो है एक peon के हाथ में आने वाली है। तो एक समझ में आ रहा होगा आपको कि योग्यता थोड़ी सी होनी चाहिए, कंप्यूटर के बारे में नॉलेज हो। तो जितना भी उपस्थित सामान है office के अंदर उसकी देखरेख करने की जिम्मेदारी यहाँ पर peon की होती है। ज़रूरी है कि जितने लोग office में आ रहे हैं जा रहे हैं वो किसी प्रकार की गलती ना करें जिससे कि peon के ऊपर बात आए, तो peon को यहाँ पर नज़र रखनी होती है। तीसरी जो ज़रूरी काम है दोस्तों वो है office में जितने कर्मचारी काम कर रहे हैं उनके चाय पानी इत्यादि की जो है व्यवस्था चपरासी को करनी होती है। जहाँ पर अगर आपने एक डेस्क बनाई हुई है या फिर एक टेबल बनाया हुआ है कि यहाँ पर पानी मिलेगा, यहाँ पर वाटर कूलर लगा हुआ है, तो उसमें बार बार पानी फिल करने की व्यवस्था जो है चपरासी या peon को करनी होगी। अगर चाय वगैरह का कुछ सिस्टम आपने लगाया है या फिर कॉफ़ी मशीन लगी हुई है तो उसमें बार बार जो भी चीज़ें लग रही है, दूध डालने का, कॉफ़ी डालने का काम आपको करना होगा। अगर कोई बड़े अधिकारी हैं तो उनके office में अगर चाय पहुंचानी है तो वो आप कर सकते हैं। कभी कोई क्लाइंट आते हैं तो उनको सही प्रकार से सारी चीज़ें मिल सकें उसकी व्यवस्था आपको करनी होगी। तो एक peon रहते हुए आपको ये काम भी करने पड़ते हैं। अगर आपके office में सारी व्यवस्था नहीं है और office में चाय पानी की व्यवस्था करना है तो आपको हो सकता है तो बाहरी दुकानों से भी आपको जो है परिचय बनाना होगा और वहाँ से फिर चाय चाय पानी की व्यवस्था करनी होगी जो आपके office में ज़रूरी है। Office के अंदर साफ़ सफाई का ध्यान भी रखना एक चपरासी या peon का काम होता है। अब ज़रूरी नहीं है कि चपरासी ही साफ़ सफाई करेंगे, office ऑफिसेस के अंदर, कार्यालयों के अंदर साफ़ सफाई कर्मचारी भी होते हैं जो समय दर समय साफ़ सफाई करते हैं, लेकिन peon का ये काम होता है कि वो देख रेख करें सही तरीके से साफ़ सफाई हो रही है या नहीं।
जहाँ पर भी सफाई कर्मचारी काम कर रहे हैं उस जगह को अच्छे से निरीक्षण करें, सफाई हुई है नहीं, किसी की डेस्क से कोई सामान उठ तो नहीं गया है, किसी की डेस्क से कोई सामान गिरा तो नहीं दिया गया है, इसकी जानकारी अच्छे से रखना। अगर कुछ रखे हुए कप हैं या फिर कुछ गिलासेस हैं जो रखे हुए हैं उनको सही जगह पर पहुंचवाना, फिर उनको धुलवा कर रखवाना, ये सारा काम जो है एक peon का होता है। ये इनकी देखरेख करना भी एक peon का काम होता है, क्योंकि अधिकारी कर्मचारी अपने दूसरे कामों में व्यस्त होते हैं तो यहाँ पर चपरासी को ये काम भी करना पड़ता है। अब आता है एक बहुत ही ज़रूरी काम, यह है दस्तावेजों के आदान प्रदान का। देखिए, बहुत सारे कर्मचारी अधिकारी जो है office के अंदर काम कर रहे होते हैं, जिनके बीच में फ़ाइलों का शेयरिंग ज़रूर होता है। अगर आप कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं आपके office में सभी लोग, तो कंप्यूटर के थ्रू वो काम हो जाता है। लेकिन अगर फाइल्स के सिस्टम से कर रहे हैं कि भाई यहाँ लिखित में रजिस्टर होते हैं उससे कर रहे हैं, तो यहाँ पर और ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ कंप्यूटर पे काम हो रहा है तो दस्तावेज कुछ ऐसे कागज़ी होंगे नहीं, कागज़ी दस्तावेज़ हर office में होते हैं, तो उनका आदान प्रदान करने के लिए चपरासी को यहाँ पर काम करना होता है। बहुत दूर दूर अगर डेस्क हैं तो कर्मचारी उठकर जाएंगे और उनको देकर आएंगे, तब तक बहुत सारा काम जो है डिले हो जाता है। तो ये काम चपरासी के मत्थे आ जाता है कि भाई आप ये फाइल को सामने वाले तक पहुँचा दीजिए, जिस भी अधिकारी या कर्मचारी के पास से लानी वो ला दीजिए। अगर अधिकारी के पास से कोई बहुत सारे चीज़ें हैं, फाइलें हैं या फिर बहुत सारे अलग अलग सूचना पत्र हैं, उसको सबको बांटना है तो वो चपरासी काम कर देंगे। अगर अधिकारी ने किसी सूचना को बताया है तो चपरासी का काम है कि वो सभी तक वो सूचना को पहुंचाए, चाहे वो सूचना पटल पर लगाए या फिर पर्सनली जाकर सबको बताए, ये काम भी चपरासी को होता है। और समय पर आपने देखा होगा कि जब त्यौहार आते हैं या कोई खुशखबरी होती है तो मिठाई वगैरह बांटने का काम भी ऑब्वियसली पैसे office की तरफ से मिलते हैं, लेकिन ये काम भी जो है चपरासी के ऊपर आते हैं, ये जिम्मेदारी चपरासी या peon की होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चपरासी जो होते हैं कर्मचारियों और अधिकारियों के सहायक के रूप में काम कर रहे हैं, प्लस एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम कर रहे हैं कि office में साफ़ सफाई रखें, office के सामान की देखरेख करें और समय समय पर जिसको भी ज़रूरत हो उन्हें उनके ज़रूरी काम में मदद करें। तो ये सारे काम करने के लिए योग्यता की क्या ज़रूरत है, जैसे कि मैंने आपको बताया शुरुआत में ही कि बोलचाल में आप थोड़े ठीक होने चाहिए। चपरासी अगर बोलचाल में ठीक नहीं है या फिर आपको ये नहीं कहूँगा कि लैंग्वेज नहीं आती है तो बहुत बड़ी दिक्कत है। अगर आप हिंदी बोल सकते हैं या फिर आपकी लोकल लैंग्वेज बोल सकते हैं वो काफ़ी होता है आपके लिए, लेकिन आप वार्तालाप कर सकें, कम्युनिकेट अच्छे से कर सकें, सामने वाले की बात को समझ सकें, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इवन कई बार ऐसा भी होता है कि बाहर से लोग आते हैं जिनको आपको हेल्प करनी होती है कि office में किस अधिकारी का रूम कौन सा है वो दिखाना है या फिर आपको उन्हें सही जगह पर पहुंचाना है, तो ऐसे समय पर कम्युनिकेशन आपका यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। किस वजह से आए हैं, क्या काम है, वो सारी चीज़ें भी आप अगर अपने कर्मचारी अधिकारियों तक बात पहुँचा सके तो ये और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। दूसरी चीज़, पढ़ाई का लेवल बहुत सारे ऑफिसर्स में एट्थ पास भी चपरासी काम लग, काम पर लग जाते हैं, ज़रूरत नहीं पड़ती कि टेंथ पास ट्वेल्थ पास हो, बहुत सारे लोग टेंथ पास प्रेफर करते हैं। सिर्फ और सिर्फ कारण यही है कि आपको बोलचाल आता हो, आपको पढ़ना लिखना आता हो। दोस्तों, एज अ peon आपको बहुत बार ज़रूरत पड़ेगी इस फाइल को इनको देना है और उस फाइल को उसको देना, तो कन्फ्यूज़न पैदा आपके दिमाग में होगा अगर आप पढ़ना लिखना नहीं जानते। लेकिन अगर आप पढ़ना जानते हो तो आपको समझ में आ जाएगा फाइल देख कर कि ये कहाँ पहुँचानी है। इसीलिए और बहुत सारे ऐसे पार्सल कभी होता है ऑनलाइन शॉपिंग से कुछ पार्सल आया या फिर किसी ने कुछ पहुंचाया है आपके office में, तो वो पार्सल आप पढ़ के समझ सकिए किस तक पहुंचाना है, वरना आप फिर किसी अधिकारी को या कर्मचारी को परेशान कर रहे होंगे कि ये पढ़ के बताइए किसके लिए आया हुआ है। तो इसलिए पढ़ना लिखना थोड़ा ज़रूरी है। इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज आपको यहाँ पर आनी चाहिए। अगर आपकी लोकल लैंग्वेज कुछ अलग है तो वो भी आपको आनी चाहिए पढ़ते और लिखते हुए, ताकि आप सही काम यहाँ पर कर सकें, आप आ, हर एक फ़ाइल को, हर एक चीज़ को सही जगह पर पहुँचा सकें। तो पढ़ना लिखना यहाँ पर ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा पढ़ने लिखने की बात नहीं कर रहा हूँ कि आपको ट्रांसलेट करते भी आना चाहिए, लेकिन बेसिक लेवल की पढ़ाई लिखाई आपको ज़रूर आनी चाहिए। अब बात आती है कंप्यूटर्स की, तो दोस्तों हाँ, कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान आपको आना ज़रूरी है। यानी कि जैसे प्रिंटिंग एक चीज़ हो गई कि प्रिंटिंग आपको आनी ही चाहिए कि प्रिंट कैसे किया जाता है। ये नहीं कहूँगा कि प्रिंटिंग बहुत बड़ा रॉकेट साइंस है, प्रिंटिंग एकदम सिंपल चीज़ है, आप सभी को पता ही होगा। तो प्रिंटिंग आपको आनी चाहिए, कैसे किसी चीज़ को प्रिंट करना है, स्कैनिंग आनी चाहिए, आपको कॉपी करना आना चाहिए। किसी भी आप ज़ेरॉक्स की दुकान पर चले जाएंगे, वहाँ पर आपको पाँच मिनट में समझ में आ जाएगा कैसे किया जाता है, तो वो आप कर लीजिए। ज़ेरॉक्स करना आपको आना चाहिए। कंप्यूटर पे थोड़ी बहुत शीट वगैरह अगर आपको चलाती है, एक्सेल शीट वगैरह आती है, या फिर आपको कंप्यूटर ऑन करते ऑफ करते एटलीस्ट आता है और पेंटिंग वगैरह आप कर लेते हैं, बेसिक नॉलेज कंप्यूटर का तो ज़रूरी है, क्योंकि कई बार होता है कर्मचारी वगैरह निकल जाते हैं और कंप्यूटर ऑन रह जाता है, तो आपको कह सकते हैं कि यार उस कंप्यूटर को ऑफ कर देना, शट डाउन कर देना, तो ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। माउस वगैरह कर्सर हिलाते हुए आपको आना चाहिए, जिससे कि थोड़ा ईजी आपके लिए हो जाएगा और आप काम में ज़्यादा से ज़्यादा सहायता प्रदान कर पाएंगे अपने office के अंदर। अगली जो योग्यता है दोस्तों वो है समय का ध्यान रखने की। आप पंक्चुअल होने चाहिए टाइम को लेकर के कि भाई इतने समय पर office खोलना है, इतने समय पर बंद करना है, इतने समय पर आधी छुट्टी करनी है, चाय नाश्ते का प्रबंध इतने बजे करना है। ये सारी चीज़ें आपको टाइम टू टाइम करनी है। अगर आप इसमें डिले करते हैं तो बहुत सारे काम अटक जाते हैं। अगर आपने किसी दिन office लेट खोला तो बहुत सारे कर्मचारियों का बहुत सारा काम अटक जाएगा। अगर आप लेट से बंद कर रहे हैं तो हो सकता है आप खुद लेट हो जाएंगे, अगर जल्दी बंद कर रहे हैं तो फिर गड़बड़ हो जाती है। चाय नाश्ते का समय अगर आपने बदल दिया, परिवर्तित कर दिया, तो कर्मचारी उस, क्योंकि उस समय उनकी आदत हो जाती है तो फिर काम जो है डिले हो जाता है या फिर थोड़ा सा रह जाता है। तो ये सब काम में आपको पंक्चुअल रहना होगा। तो ये है दोस्तों चपरासी के काम और उनके लिए योग्यता। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।